बिल्कुल, आप जो थिंकिंग डांसर का बात कर रहे हैं, कोरियोग्राफी में ज़्यादा उनका थिंकिंग जो है नज़र आते हैं, यू नो, क्योंकि डांस अगर हम जब, अगर हम ट्रेडिशनल डांस दूसरे का कोरियोग्राफी में कर रहे हैं, जैसे मैं जब स्टूडेंट हूँ तो मैं अपना दूसरों का गुरु का कोरियोग्राफी में कर रही हूँ, तो उसमें मेरा अपना सोच नहीं है, अपना टेक्निक है, अपना डांस है, अपना तैयारी है, लेकिन अपना सोच नहीं है। लेकिन आप जब अपना कॉम्पोजिशन खुद कोरियोग्राफ करते हो और उसमें आप खुद भी डांस करते हो या दूसरे आर्टिस्ट को लेके डांस कराते हो, तो उसमें आपकी आप, अपने सोच नज़र आती हैं।
आपने कंटेम्प्रेरी डांस पर कुछ डॉक्यूमेंट्रीज भी की, कैसा तजुर्बा रहा वो?
देखिए, वो दोनों मैंने एक तो ता, तालमेल एक टीवी सिक्स एपिसोड टीवी सीरियल बनाई और एक फिल्म बनाई documentary beyond tradition contemporary dance के ऊपर, लेकिन वो दोनों ही डांस से जुड़े हुए हैं क्योंकि dance is my main passion. तो अच्छा एक्सपीरियंस रहा और उसमें काफ़ी सारे टेक्निकल चीज़ें भी समझ आए और एक you know because dance is something which is which involve space. हम एक फिजिकल स्पेस में डांस करते हैं, वो यहाँ रिहर्सल के लिए भी हो या एक स्टेज के लिए भी हो, लेकिन when you are seeing it through camera उसका एक अलग ही you know there is a different dimension to it. तो that was it was a very good experience और बाकी बहुत सारे डांसरों से काम करने के लिए मिला है, उनसे बहुत कुछ सीखने के लिए मिला है। So I think it was a very enriching experience.